सो हेलो गाइस विल्कम बैक होगे हमारे एक और माइन्ट्रफ शर्वाइवल शीरीज के पार फोर में तो जैसे कि आपने पिछले पार में देखा होगा हमारा पूरा हमने पूरा सामान कलेक्ट कर लिया था हमारा एक एरिया बना लिया था जिसमें क्या मुक करेंगे तो इसलिए बार लगा इतना सप्लेंग्स तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैसा मैंने सोचा है छोड़ो मैं आपको दिखाई देता हो रोको इस जैसा मैंने सोचा है वो स्टार्ट होगा इधर से अरे एक कि दो अरे एक सिकेंड एक सिकेंड दो तीन चार पात छे प्रीक है यह हो गया एक सिकेंड अब देखते हैं दर से का में में मिल दी कर पहेंगे हो गई हो गई हो गई ठीक है यह हो गया एक सिकेंड एक सिकेंड एक दो तीन चार पात छे का हीट है यह सही है एक सिकेंड करना करने पर है प्रीक है एक सिकेंड आप देखो वो गया सिकेंड आप इधर से बना लेंगेंगा इलेवन टीक है एक सिकेंड आप लेवन ऋ के मन को लग गई हो गया एक सिकेंड एक सिकेंड एक सिकेंड 9 10 11 11 है यह से ही है फिर से इधर एक पिलर बना लेंगे हम इधर तो कितना हुआ एक सेकेंड एक तो तीन आरे चाद पाँ अरे पाँच अरे चे एक और पाँच अरे चे एक और पाँच जी हो गई अरे यह तो गलती हो गई यह तो हो गया तो चलो अब हम इसका एक सेंटर डूंड के उदर भी लॉक्स लगा लेते हैं एक वान टू ट्री फॉर फाइव नुझे लग रहा है इधर होगा ट्री फॉर वान टू ट्री फॉर फाइट अरे यार वही दिक्कत हो गई ना है कहां कहां लग रहे हैं कि एक और एक्ष्रेंट करना पड़ेगा तो अब में मिलता हम आपको इसका पूरा मतलब ऐसा फ्रेम बना के गई शोगाइज हमारा घर कंप्लिट ओ चुकर चलाना को एक बाऊर से एक सिक एक सिक तुरू है एक सिक तो एक सिक तो ईदर से इदर से इदर से इदर से जोंडिया यह लग जाएंगे मारी स्टेयार्स एक सिकेन यह मैंने बेड़ पर कुछ ऐसा स्लैप्स लगाए बाठी मुझे पता है कि वह मर्ज हो रहे होंगे तो मैं कुछ अमतलब अलग लकडी की भी बना बनाऊंगा स्प्रूस कहीं बनाएंगे स्प्रूस टीक है तो रहे डाग डाग होते हैं तो सही लगेगा बट एक सब्सक्राइब मुझे क्रफ्ट करना था दोड़ना यह को गया तीन वेस्टेच सही लग रहे है है हाँ सही लग रहे है मैंने इधर पेंज ग्लास पेंज लगाए है और तो फिर चलो मैं आपको एक स्किन दिखाता हूं यह कुछ ऐसा लग रहा है अभी इसकी छत भी बनानी है मुझे पता है वो भी बनाएंगे बट वह मैं सोच रहो कि कैसी बना हाँ यह जो विलेजर्स के छत थी न वैसी बना सकते हैं सी इसमें बनाई कैसे कि एक सेकेंड और तीचे मैं जब तक देखता हूं कि यह कैसे बनाना है ठीक है मतलब बाए नहीं इस टेक से पूरा रेडियो चुका है तो देखिए मतलब इसमें स्टेर्स को लगाना में जब टाइम नहीं लगा बट थोड़ा सा दिक्कत हुआ कि मतलब स्टेर्स बार बार अलग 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 पॉश्चन में प्लेस हो रहते हैं बट इजी था यह सा कुछ ज्यादा भी हो नहीं था अंदर से विए अंदर से यह कुछ ऐसा मैंने इदर उपर ग्लास पेंट ग्लास लगाया पेंट से इतना अच्छा नहीं लग रहा था और तो यह हो गया है तो हाँ गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही हम नेक्स्ट वीडियो में यह तो हम MLG सिखेंगे जा फिर हम अमारे मतलब घर में पूरा सामान लेकाएंगे जैसे पूरा चेस्ट वेस्ट इसमें सारा सामान हमारा काने पीने का वह सब करेंगे तो काइस हमारा घर पूरा रेडी हो चुका है तो देखिए यह कुछ ऐसा लग रहा है स्टेश लगने में जादर टाइम नहीं लगा मतलब इजी था पर सोड़ा उसमें दिक्कत हुआ कि मतलब जो स्टेश थे ना वह बार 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 अलग अलग पोजिशन में लग रहे थे और बार बार मतलब ब्लॉक्स लगा के उपर चड़ो वह तो खेर हम वाटर पकेट से चड़ रहे थे बार बार के रहो तो कोई जिदिकत नहीं पड़ा मैं आको इखा तो अंदर कभी तेने देखिए यह मैंने उपर पूरा ग्लास लगाया मैं पहले पेंस लगाने की सोच अवाजय नहीं मैं पहले सोच रहा है था कि मिलकल कुछ मतलब ऐसा पेंस लगा दू बट नहीं पेंस इतना अच्छा नहीं लग रहा था तो मैंने ग्लास लगा दी और अब मैंने एक और चीज करी थी मैंने बनाई थिया पेंटिंग एक पिंटिंग में थी तो इसको लगा देते हैं अच्छे लग रहे ना फ्रेंस यह ऐसा कुछ पिंटिंग है तो फ्रेंस थैंक्यू आज की स्वीडियो के लिए बस इतना ही नेक्स वीडियो में आप मुझे कमेंस करके बताएं यह तो हम डाइमंड माइनिंग पर जाए य कि आज हमारा घर हो चुका है यह अब हम बार बार किसी विलेजर के घर पर जाके नहीं सब्सक्राइब तो ठीक है गाइस आज की स्वीडियो के लिए बस इतना ही तब तक के लिए टेक के रहें और भाई